प्रिजेपी से हमारा कता है उससे लड़ूँगा उससे फाइट करेंगे और उससे हम दो जीतेंगे बाजपा कि मैं उसकी साजीस और सरना कोड तो खतम करने का साजीस की पोल खोलने के लिए ही मैं खड़ा हुआ हूँ तो वो जो सरना कोड वाला जो मामला है असल में आप ऐसा कहेंगे तो अतिस्योप्ती नहीं होगा कि मेरा लड़ना भी उस चीज को पाने के लिए ही है जामुमो विधायक चमरा लिंडा ने बुदवार यानि आज लोहर दगा सीट से नामानकन दाखिल कर दिया लोहर दगा से आई अंडिया येगट बंधन की तरुप से सुगदेव भगत चुनौ मैदान में है पिश्वे कई दिनों से कयास लगाय जा रहे थे कि जामुमो के चमरा लिंडा वहां से चुनौ मैदान में उतर सकते है उनके चुनौ मैदान में उतरने के साथ ही सुगदेव भगत की मुश्किले बढ़ गई है आपको बता दे कि विशुनपुर विधायक चमरा लिंडा एक दमदार और कदावर नेता के रूप में जाने जाते है वहीं उनके मैदान में उतरने से भाजपा कॉंग्रेस के पसी ने छूट रहे है आई एंडिया ये गडवन्दन की ओर से लोहर दगा सीट कॉंग्रेस के खाते में आई थी इसके बाद लोगसभा चुनाओं के लिए कॉंग्रेस ने सुगदेव भगत को अपना कैंडिडेट बनाया एंडिया ने वर्तमान सांसद सुदर्शन भगत का टिकट कार्ट कर राजसभा सांसद रहे समीर उनाओं को मैदान में उतारा है और उन्होंने नामानकन भी कर दिया है पर अब जामुमों के चमरा लिंडा के भी नामानकन करने के बाद सुगदेव को अब केवल समीर उनाओं ही नहीं बलकि चमरा लिंडा के चैलेंज को भी फेस करना होगा जनता के बीज आई एंडिया ये गडवंधन के दो दो कैंडिडेट दिखने से उहातों की भी इस्तिती बनेगी अब यहां भी संभव है कि पूर्व मंत्री एनोस एका की जारकन पार्टी भी चमरा को सपोर्ट दे इससे भी आई एंडिया ये गडवंधन के सुखदेव के लिए और मुश्किल हाला पैदा हो सकती है और जैसे कि पिछले 20 सालों से हम लोग सभा में कॉन्टेस्ट करते रहे हैं और उसकी रिजल्ट भी हमारे पास रहा है तो यह कंशिडेंस है कि इस बार की परिष्टिती हमारे लिए बीजेपी से हमारा टकर बीजेपी से कॉंग्रेस नहीं तो यह कंटेस्ट हमारे वर्सेस बीजेपी में और मैं इसलिए इसको पहूंगा उससे लड़ूंगा उससे फाइट करेंगा और उससे हम लोग जीतेंगे जो कि हमारे जो इमोशनल आटेच्मेंट की जो हमारी आइडेंटिफिकेशन से संब्दी जो हम लोग से 20 साल पहले 2001 से मांग करते रहें कि भारत देश में हमारा आइडेंटिफाई करेगा तो वो जो सरना कोडवाला जो मामगा है असल में आप ऐसा कहेंगे तो अतिस्योक्ति नहीं होगा कि मेरा लड़ना भी उस चीज़ को पाने के लिए है या तो हमारा पबलिक जागरित हो इंडिया ने एलाव किया साथ नमबर कोलम मिला 11 में आया 44 लाक आया अब 21 में वो कोलम को ही भाजपावालों ने बंद कर दिया है यह हम लोग बहुत तकलीप में हैं वह दूखिया है तो हम लोग इसको यह मसूस कर रहे हैं अब इसको ग्री मंत्रा ले किया मगर इस शासनक परदर इसको बंद कर दो और इसके पीछे बहुत सारे कारण है क्योंकि हम इससा समझते हैं कि यह जो धरम का कोड हमारा नहीं होना और होने से हमारी बहुत सारी समिधानिक अधिकार जो है कानूनी अधिकार है समिधान का अधिकार है यह से 275 का वन है यह से 13 का ए भी है 350 का सबसे ज्यादा है एक निर्दलिये जीता हुआ पोई कंडिडेट किसी पार्टी में भी चाहिए निर्दलिये जीता हुआ चला गया दूसरे चन उसकी सदस्यता समाप कर जाएगा एक टेन सीजूल कमापता है और हम उसको लेते आए अगर कहें तो आप रोगों को हम लोग दे सकेंगे मगर हम मेहनत करके परिश्रम करके जनता को से भोट ले करके जीतेंगे और क्या हम सदस्यता को खतम करने का कोई आ तो ऐसा कहने का सवाल ही कहां है मेरी यह लराई अभी से क्या है 2004 कि 2004 में कोई आप नहीं लगाया 2009 में लयँं लगाया 5000 में कवहिए तब भी नहीं आर। क्यों ए ब्यक्ति यह सारा संसाधन संपत्ति आम जनता से उसकी तो सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले करें करें